अस्सलामुअलैकुम, hello friends, welcome to my Jahan Ara's kitchen. आप सब कैसे हैं? अल्हम्दुलिल्लाह, उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से ज़रूर होंगे। आज मैं आप सभी के साथ बहुत ही Crispy Chicken Lollipop की रेसिपी शेयर करने वाली हूँ। इसे बनाना बहुत ही आसान है, बहुत ही मज़ेदार का Chicken Lollipop बनकर तैयार होता है। अगर आप इस रेसिपी को फर्स्ट टाइम भी ट्राई करेंगे, आपका Chicken Lollipop बिल्कुल इसी तरह से ही क्रिस्पी बनकर तैयार होगा। तो फ्रेंड्स, अगर आज की Chicken Lollipop की रेसिपी आप लोगों को पसंद आए, आप लोगों के लिए हेल्पफुल लगती है, तो प्लीज़ इस वीडियो को LIKE👍, SHARE और मेरे चैनल को SUBSCRIBE ज़रूर कीजिएगा। साथ में बेल आइकन को क्लिक करना मत भूलिएगा, उससे मेरी वीडियो की नोटिफिकेशन आपके फ़ोन पर सबसे पहले पहुंचेगी, आप उसे सबसे पहले देख पाएंगे। तो चलिए जल्दी से स्टार्ट करते हैं Crispy Chicken Lollipop की रेसिपी। Crispy Chicken Lollipop बनाने के लिए मैंने यहाँ पर एक किलो के करीब Chicken Lollipop ले लिया है। इसे मैंने पानी से अच्छी तरह से साफ़ कर लिया है। अब मैं यहाँ पर मसाले मिलाते जाऊँगी, आप लोग देखते चलिए। डेढ़ चम्मच के करीब हमें अदरक लहसुन का पेस्ट चाहिए। इसी के साथ मैं यहाँ पर दो अंडे को तोड़कर डाल लेती हूँ। अंडे को अलग से कटोरी पर पहले तोड़ लें, उसके बाद इस तरह से डालें। अब मैं यहाँ पर एक नींबू का रस डाल लेती हूँ। आप चाहें तो यहाँ पर दही भी डाल सकते हैं, हाफ कप के करीब हंकर दही का इस्तेमाल कीजिएगा। मैं यहाँ पर सिर्फ नींबू का रस का इस्तेमाल कर रही हूँ। एक छोटी चम्मच लाल मिर्च पाउडर, एक छोटी चम्मच जीरा भुना हुआ पाउडर, आधी छोटी चम्मच हल्दी पाउडर, दो छोटी चम्मच कसूरी मेथी, इसे ज़रूर ऐड कीजिएगा, इससे टेस्ट बहुत ही बढ़ जाती है। इसी के साथ मैं यहाँ पर डाल लेती हूँ दो छोटी चम्मच के करीब गरम मसाला पाउडर, होममेड गरम मसाला पाउडर है। इसी के साथ मैं यहाँ पर डाल देती हूँ एक चुटकी के करीब रेड फूड कलर, आप चाहें तो डालें या फिर आप इसे स्किप भी कर सकते हैं। अब मैं यहाँ पर एक छोटी चम्मच नमक डाल देती हूँ, आप अपने टेस्ट के मुताबिक डालिएगा। इन सभी चीज़ों को हम पहले अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। आप हाथ से भी अच्छी तरह से मिक्स कर सकते हैं। तो इसका जो है ना कोटिंग करने के लिए मैं यहाँ पर तीन चम्मच के करीब मैदा डाल देती हूँ। इसी के साथ मैं यहाँ पर दो चम्मच के करीब कॉर्नफ्लोर पाउडर का इस्तेमाल करूँगी। तीन चम्मच हमें मैदा लेना है एक किलो चिकन के लिए, एक किलो Chicken Lollipop के लिए दो चम्मच कॉर्नफ्लोर पाउडर हमें लेना है। अब हमें क्या करना है, इन सभी को अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे चिकन में। प्रॉपर तरीके से आप इसे मिक्स कर लें। चिकन में मैंने नमक एक छोटी चम्मच के करीब डाला है, क्योंकि चिकन हम फ्राई करेंगे तो ज़्यादा नमक की हमें ज़रूरत नहीं है। बाद में भी हम चाट मसाला पाउडर डालकर खाते हैं, तो इसलिए मैंने यहाँ पर एक छोटी चम्मच नमक डाला है। तो मिक्स करने के बाद अब मैं इसे लिड से कवर कर लेती हूँ। दो घंटे के लिए मैं इसे फ्रीज़ पर रख लूँगी।
बाद हमारा चिकन अच्छी तरह से मैरिनेटेड हो चुका है, मसाले अच्छी तरह से चिकन के अंदर ऑब्जॉर्व हो चुके हैं, नमक भी अच्छी तरह से ऑब्जॉर्व हो जाता है। तो इसे फ्राई करने में भी ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा। हमने हमने इसे मैरिनेट करके रखा हुआ है दो घंटे के लिए, आप चाहें तो इससे ज़्यादा भी रख सकते हैं। तो इसे अब हम फ्राई करेंगे डायरेक्ट। अच्छी तरह से पहले मैं एक बार मिक्स कर लेती हूँ। स्टोव के हाई टू मीडियम फ्लेम पर मैंने तेल को अच्छी तरह से गर्म कर लिया है। अब मैं यहाँ पर एक एक करते हुए चिकन के पीसेस को डाल दूँगी। पहले मैं इसे मीडियम फ्लेम पर तीन से चार मिनट के लिए फ्राई कर लूँगी, उसके बाद मैं इसे पलटूँगी। अगर हम फ़ौरन पलटेंगे तो हमने जो कोटिंग किया है मसाले का वो खुल जाएगा, तो खाने में अच्छा भी नहीं लगेगा। तो देखिए यहाँ पर मीडियम फ्लेम पर मैंने इसे तीन से चार मिनट के लिए फ्राई कर लिया है। अब मैं इसे पलट लेती हूँ। यहाँ पर आप देख सकते हैं इसका कोटिंग जो है बिल्कुल भी खुला नहीं है, परफेक्ट बनकर तैयार हुआ है, अच्छी तरह से लगा हुआ है, पकड़ चुका है गोश्त को, चिकन को। तो हमारा Chicken Lollipop खाने में भी मज़ेदार का लगेगा। यहाँ पर आठ से दस मिनट के लिए मैंने हाई फ्लेम पर इसे फ्राई कर लिया है। इसका कलर देखिए बहुत ही खूबसूरत और बहुत ही मज़ेदार का बना है। मैं इसे निकाल लेती हूँ। मैंने एक पेपर पर इसे रखा है ताकि जितना एक्स्ट्रा ऑयल होगा वो निकल जाएगा। और इसी कढ़ाई पर मैं बाकी के Chicken Lollipop को फ्राई कर लूँगी। हमें इसे क्या करना है, फिर से और एक बार फ्राई करना है। डबल हम फ्राई करेंगे, लेकिन पहले मैं बाकी का चिकन जो है उसे फ्राई कर लेती हूँ। हमेशा याद रखिएगा मीडियम फ्लेम पर तीन से चार मिनट के लिए फ्राई करें, उसके बाद उसे पलटें और हाई फ्लेम पर आठ से दस मिनट के लिए इसे फ्राई कर लें। तो यहाँ पर जो है मैंने सभी Chicken Lollipop को फ्राई कर लिया है। अब हमें क्या करना है, इसे इसे अगर हम डबल फ्राई करेंगे तो ये जो है ना बहुत ही क्रिस्पी और मज़ेदार का बनता है। ऐसा भी खा सकते हैं, लेकिन अगर हम इसे डबल फ्राई करेंगे तो खाने में ज़्यादा मज़ेदार का लगेगा। तो यहाँ पर देखिए मैंने सभी Chicken Lollipop को पहले जो है इसे फ्राई कर लिया है और मैंने अब तेल को जो है अच्छी तरह से कढ़ाई में गर्म कर लिया है। अब मैं यहाँ पर एक एक करते हुए फ्राई किया हुआ चिकन को डाल लेती हूँ। अब इसे हमें तीन से चार मिनट के लिए हाई फ्लेम पर फ्राई कर लेना है। तो इस तरह से अगर हम डबल फ्राई करते हैं तो ये खाने में बहुत ही मज़ेदार का और बहुत ही क्रिस्पी बनकर तैयार होता है। तो देखिए हमारा Chicken Lollipop अब जो है बिल्कुल बनकर तैयार है। इसका कलर देखिए और इसका टेक्सचर देखिए कितना क्रिस्पी बनकर तैयार हुआ है। और इसका कोटिंग आप देख सकते हैं बिल्कुल भी आपको तेल पर खुला हुआ नहीं दिख रहा होगा कोई भी पार्ट। तो इस तरह से आप एक बार ज़रूर बनाइए। मैंने यहाँ पर तीन हरी मिर्च को लंबे साइज़ के जो बड़े साइज़ के हरी मिर्च होते हैं उसे मैंने बीच से चीरा लगाकर तेल में डाल लिया है। दो तीन सेकंड के लिए मैंने इसे फ्राई कर लिया है, उसके बाद मैंने इसे निकाल लिया है। इसे पकौड़े के साथ अगर हम खाते हैं तो बहुत ही मज़ेदार का लगता है, ज़्यादा तीखा भी नहीं रहता है, लंबा हरी मिर्च जो रहता है वो ज़्यादा तीखा भी नहीं रहता है। तो अब हमारा जो है Chicken Lollipop को मैंने फ्राई कर लिया है। यहाँ पर मैं जो है ना फॉइल पेपर को इस तरह से उसका जो हड्डी का पार्ट रहता है नीचे उसे मैं कवर कर लेती हूँ। बिल्कुल एक जो है ना इसका लुक रेस्टोरेंट स्टाइल जैसा ही आ जाता है अगर हम इस तरह से कवर कर लेते हैं। आप चाहें तो वैसे भी खा सकते हैं। इसे सर्व करने के पहले इसके ऊपर थोड़ा सा नींबू का रस डाल लें और साथ ही चाट मसाला पाउडर भी स्प्रिंग कर लें।
बहुत ही लाजवाब हमारा Chicken Lollipop बनकर तैयार हुआ है। आप इस रेसिपी को एक बार ज़रूर ट्राई कीजिए। इसे खाने के बाद आप दोबारा कभी भी मार्केट से Chicken Lollipop मंगवा कर नहीं खाएंगे। आप इसे बार बार घर पर बनाकर ही खाना चाहेंगी। जितना ये ऊपर से क्रिस्पी रहता है, अंदर से उतना ही जूसीला बनकर तैयार होता है। आप इस रेसिपी को ट्राई करना मत भूलिएगा। तो फ्रेंड्स, अगर आज की Crispy Chicken Lollipop की रेसिपी आप लोगों को पसंद आई है, आप लोगों के लिए हेल्पफुल लगती है, तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक, शेयर और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। इस Chicken Lollipop को आप चाहें तो टोमेटो केचप के साथ सर्व कीजिए या फिर हरी चटनी के साथ भी सर्व कर सकते हैं। हरी चटनी की रेसिपी मैंने अपलोड कर दी है, उसकी लिंक मैं डाल दूँगी डिस्क्रिप्शन बॉक्स पर, आप चाहें तो देख सकते हैं। तो चलिए मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ। अपना ख्याल रखें और मुझे दुआओं में याद ज़रूर रखें। अल्लाह हाफिज़।